अक्सर छोटी सी चोट लगने पर हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं और उसे जल्द ठीक करने के लिए हर जतन कर डालते हैं। लेकिन कुछ जख्म ऐसे भी होते हैं जिनके घाव न तो शारीरिक रूप से भर पाते हैं और ना ही मानसिक रूप से। वहीं राजधानी लखनऊ में एक ऐसी जगह भी है जहां एसिड अटैक से पीड़ित महिलाएं जिंदगी से एक बार हार कर उसे दोबारा जीने का जज्बा सिखा रही हैं।
24 जुलाई 2013 को मेरे हस्बैंड ने मेरे पर अटैक किया और मेरे पर एसिड डाल दिया। इस रेस्टोरेंट में किचन मैनेजर की पोस्ट पे हूँ।
जब मेरे ऊपर अटैक हुआ था तब पढ़ाई छूट गई थी। फिर अटैक बाद में मैंने यहाँ पे शीरोज़ में आके अपना पढ़ाई भी किया और मेरा बीए फाइनल भी हो गया है। और कि मतलब मुझे शीरोज़ आने से मुझे लगता है एक नई हमें ज़िंदगी मिली है, एक नई फैमिली मिली है।
मतलब ऐसा लगता ही नहीं कि मेरे ऊपर अटैक हुआ है। मुझे एक अ अ, मतलब अच्छी ज़िंदगी मिली है, एक दूसरी ज़िंदगी मिली है और आज मैं खुद डिपेंड हूँ और पढ़ाई भी अपनी सैलरी से कर रही हूँ और यहाँ तक कि मैं अपने घर का भी सपोर्ट भी करती हूँ।
हाँ मैं पहली बार आई हूँ और I am inspired so much the way किस तरह से ये लोग काम कर रहे हैं with dedication and with his soul their soul I am very much impressed with them.
शीरोज़ मतलब जब हम किसी को हीरो कहते हैं मतलब किसी लड़की को भी हीरो कह देते हैं तो एक टर्म बहुत चल रहा था शीरोज़ तो हमने इसको, ये हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि ये वो टर्म है जो मतलब आपको इन रियलिटी डिफाइन करता है। मतलब बहुत सारे लोग हैं जो अपना घर चलाने लगे हैं मतलब जो कभी घर पे डिपेंडेंट थे वो घर चलाने लगे हैं। तो आप खुद ही इमेजिन कर सकती हैं कि मतलब उनकी परिस्थिति कितनी बदल गई है। तो वो मेन स्ट्रीम में आ गए हैं, बहुत।
जाति, धर्म, रंग और भेद से परे एक रिश्ता है इंसानियत का, जिसे निभाती हैं एसिड अटैक फाइटर्स। जी हाँ, इन्हें एसिड अटैक सर्वाइवर्स की जगह एसिड अटैक फाइटर्स कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। शीरोज हैंगआउट कैफ़े में काम करने वाली ये फाइटर्स न केवल जी, ज़िंदगी जीने का जज्बा रखती हैं, बल्कि दूसरों को भी ज़िंदगी जीने का नया नज़रिया सिखाती हैं। etv bharat के लिए रामांश मिश्रा, लखनऊ।